चलिए आज के इस वीडियो में देखेंगे CSC Registration कैसे करना है। जी हाँ, CSC Registration कंप्लीट प्रोसेस दिखाएंगे। अगर आप एक न्यू CSC ID लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको कंप्लीट दिखाएंगे कि आप CSC Registration कैसे कर सकते हो। अगले वीडियो में आपको दिखाए थे कि टीएससी registration कैसे करना है, टीएससी में पास कैसे करना है, क्योंकि आप जब भी CSC Registration करने जाओगे तो आपको टीएससी का सर्टिफिकेट नंबर चाहिए। तो ये वीडियो देख लेना पहले, जो हम अपलोड किए थे कुछ दिन पहले, ये वाला वीडियो, इसमें आपको बताया गया है कि टीएससी Registration कैसे करना है, साथ में पास कैसे करना है। तो ये वीडियो देख लेना। फिर ये वीडियो देखने के बाद आपको ये वीडियो जरूरत पड़ेगा कि CSC Registration कैसे करना है, मतलब न्यू CSC ID कैसे लेना है। तो इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है, इसका जो भी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको अप्लाई में क्लिक करना है, फिर न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हो CSC valley, तो आप CSC valley select करके जा सकते हो या फिर सेल्फ हेल्प ग्रुप। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में आप सभी को पता नहीं होगा और आरडी रजिस्ट्रेशन के बारे में पता नहीं होगा, इसलिए आप CSC valley select करोगे, क्योंकि अगर आप टीएससी registration करते हो तो CSC valley ही सेलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आप CSC ID लेना चाहते हो। तो CSC valley select करोगे, फिर यहाँ टीएससी नंबर डालोगे, मोबाइल नंबर डालोगे, ये कैप्चा फिलअप करोगे, सबमिट में क्लिक करोगे। तो चलिए अभी हम आपको लाइव दिखाते हैं कि कैसे आपको न्यू CSC ID मिलने वाला है। यहाँ पर देख सकते हो टीएससी नंबर ये होगा, ठीक है। यहाँ पर हम टीएससी नंबर डाल चुके हैं। अब यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको डालना है, फिर कैप्चा डाल के आपको सबमिट में क्लिक करना है। अब जैसे ही डाल ले तो कैप्चा आपको सबमिट में क्लिक कर देना है। इस बार ओटीपी गया है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में, तो चलिए ओटीपी डाल देते हैं। फिर आपको ईमेल आईडी डालना है नीचे और कैप्चा डाल के आपको फिर से सबमिट करना है। याद रखोगे अगर आप CSC Registration करने जाओगे तो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, ठीक है। अगर ईमेल आईडी लिंक नहीं है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है, ये याद रखोगे, तभी जाके आप CSC के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए इसका ईमेल आईडी डाल चुके हैं। अब यहाँ पर ये कैप्चा फिलअप करके फिर से हम सबमिट करने वाले हैं। और जो भी डिटेल्स डालोगे वो सही सही डालना है। इस बार यहाँ देखोगे ये बता रहा है कि आपके ईमेल आईडी में एक ओटीपी भेजा गया है, वो ईमेल आईडी जो अभी अभी आपने डाला है, ठीक है, जो यहाँ पर शो कर रहा है वही ईमेल आईडी में ओटीपी भेजा गया है। फिर ओटीपी डाल के आपको कैप्चा फिलअप करके आपको सबमिट में क्लिक कर देना है। तो चलिए ईमेल आईडी चेक कर लेते हैं, ओटीपी डाल के कैप्चा डाल के सबमिट कर देते हैं। इस बार यहाँ पर ये इस कैप्चा को डाल देते हैं और आपको सबमिट करना है। जैसे ही सबमिट करोगे तो आपका डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको आधार नंबर फिलअप करना पड़ेगा, जो आपका आधार नंबर है, और आपका नाम शो कर रहा होगा। यहाँ पर ध्यान दोगे तो आपका जेंडर मेल सेलेक्ट है ऑटोमेटिक, आपका ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सब कुछ शो करेगा। सिर्फ यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर फिलअप करना है, ठीक है।
तो चलिए यहाँ पर आधार नंबर डाल देते हैं। आपका डीओबी, आपका जेंडर वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा। जो आपने टीसी रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपने अगर जेंडर सेलेक्ट, जेंडर में जो भी सिलेक्ट किए थे वही आएगा यहाँ पर ऑटोमेटिक, और डीओबी में जो भी सिलेक्ट किए थे वही आएगा यहाँ पर ऑटोमेटिक, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आधार नंबर डाल देते हैं। फिर आपका स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी स्टेट है। फिर आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी डिस्ट्रिक्ट है। फिर लोकेशन टाइप में आपका जो भी लोकेशन है वो सिलेक्ट करना है। जैसे अर्बन है तो अर्बन, अगर रूरल है तो रूरल, मतलब रूरल मतलब ग्रामीण इलाका और अर्बन मतलब शहरी क्षेत्र। अब यहाँ ऑथेंटिक टाइप में आपको ओटीपी सेलेक्ट कर देना है। फिर ये कैप्चा फिलअप करके आपको इस बॉक्स में ट्रिक टिक करके आपको सबमिट में क्लिक करना है। चलिए हम आधार नंबर डाल देते हैं क्योंकि अभी तक आधार नंबर डाले नहीं है। सबमिट ओटीपी में क्लिक करेंगे। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर कुछ एरर आ गया है। चलिए हम चेक कर लेते हैं यहाँ पर। हाँ, यहाँ पर देखो कैप्चा कुछ गलत डाले थे हम, तो चलिए फिर से यहाँ पर फिलअप कर देते हैं फटाफट। आधार नंबर और रूरल सेलेक्ट कर दिया। ऑथेंटिक टाइप में आपको ओटीपी सेलेक्ट करना है। आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओटीपी भेज देगा। तो यहाँ टिक करते हैं। अगर आपको कैप्चा समझ में नहीं आ रहा है तो रिफ्रेश बटन में क्लिक कर देना। चलिए फिर से हम कैप्चा भर देते हैं। हम रिफ्रेश बटन में क्लिक कर चुके हैं। अब सबमिट में क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही सबमिट में क्लिक करोगे तो ये वाला पेज आपके सामने आ जाएगा। ऊपर एक बॉक्स दिख रहा होगा छोटा सा, उसमें आपको टिक करना होगा। इस वाले बॉक्स में आपको टिक करना है। फिर यहाँ एसएमएस किस में लोगे, मोबाइल में ले लो, ठीक है। तो ईमेल वाला हटा देते हैं और एसएमएस वाला रहने देते हैं। हम जनरेट ओटीपी में क्लिक करेंगे। याद रखोगे ऊपर वाला बॉक्स आपको टिक कर देना है। जनरेट ओटीपी में जैसे ही क्लिक करोगे आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर में इस बार ओटीपी आएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर ओटीपी देख लेते हैं और डाल के वैलिडेट ओटीपी में क्लिक कर देते हैं। चलिए ओटीपी आ चुका है, हम डाल देते हैं और वैलिडेट ओटीपी में आपको क्लिक करना है। अब ये रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर देख सकते हो आपका ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर, आपका टीसी नंबर सब कुछ शो कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हो email ID, mobile number, TC number, ठीक है, मतलब सर्टिफिकेट नंबर। नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो आपका नाम शो कर रहा है, लेफ्ट साइड में आपका जन्म तिथि शो कर रहा है। नीचे यहाँ पर देखोगे किशोक नाम पूछा जा रहा है। यहाँ पर आपका इमेज अपलोड करना है, वो भी बीस केबी के अंदर, ठीक है। यहाँ पर किशोक नेम में खुद का नाम दे देना है, ठीक है। यहाँ स्ट्रीट में आपका जो भी स्ट्रीट है वो दे देना है, मतलब आपका एड्रेस दे देना है। फिर यहाँ पर आपका जो भी ब्लॉक होगा वो यहाँ पर शो कर देगा। ब्लॉक सेलेक्ट करना है, आपका पंचायत सेलेक्ट करना है, जो भी आपका पंचायत है। फिर आपका गांव जो भी है वो सेलेक्ट करना है। फिर आपका पिन कोड डालना है। फिर आपका पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है, जो भी आपका पोस्ट ऑफिस हो वो नाम लिख देना है। फिर आपका पुलिस स्टेशन का नाम लिखना है। नीचे एक ऑप्शन है लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड, यहाँ पर थोड़ा दिक्कत हो सकता है लेकिन ये भी हम डिटेल से आपको समझाएंगे और दिखाएंगे। उससे पहले हम किशोक नेम भर देते हैं और स्ट्रीट का बॉक्स भी भर देते हैं। किशोक नेम भरने के लिए यहाँ से हम नाम कॉपी कर लेंगे, जो नाम यहाँ ऑटोमेटिक आया है, और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। और यहाँ पर इसका जैसे कि एक लोकेशन आपको देना होगा, जैसे इसका रेलवे स्टेशन के रेलवे स्टेशन के सामने इसका सेंटर है, तो यहाँ नियर बाय रेलवे स्टेशन और इसका गांव का नाम लिख देंगे। अब चलिए पॉइंट ऑफ मैप में जाएंगे, यहाँ पर आपको क्लिक करना है पॉइंट ऑफ मैप। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ठीक है, मतलब डिस्ट्रिक्ट खोजना है कौन सा डिस्ट्रिक्ट में आप हो। तो यहाँ याद रखोगे सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट में जाना है, फिर आपका ब्लॉक के अंदर जाना है, फिर आपका पंचायत के अंदर जाना है, फिर आपका गांव आ जाएगा। तो गांव के अंदर आपको पॉइंट ले जाके रख देना है, ठीक है। जैसे कि ये पॉइंट आप कहीं भी उठा के लेके रख सकते हो। जैसे जूम आउट करते हैं और यहाँ पर देखो ये झारखंड से है तो हम रांची तक आ चुके हैं, यहाँ पर रांची में रखते हैं और फिर से हम जूम आउट करते हैं, हमको दुमका डिस्ट्रिक्ट में जाना है। तो चलिए यहाँ दुमका डिस्ट्रिक्ट खोज लेते हैं कहाँ पर है। तो यहाँ पर जितना जूम करोगे, जूम करने के बाद ही आपको दिखाई देगा अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, वो सारा कुछ दिखाई देगा। तो चलिए यहाँ मुझे मिल गया है अपना नज़दीकी, ये यहाँ पर ले जाके रख दिए। फिर से हम जूम आउट करेंगे, यहाँ पर देखो दुमका मिल चुका है, यहाँ पर जूम आउट करते हैं और इसके ब्लॉक तक ले जाएंगे इसको, ठीक है। चलिए इसके ब्लॉक खोज लेते हैं कहाँ पर है इसका ब्लॉक। तो इसी तरह से आपको पॉइंट ऑफ मैप में मतलब टारगेट करना है। अगर आप यहाँ पर कुछ गलती करते हो ना तो आपका क्या होगा, रिजेक्ट कर देगा CSC, ठीक है, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देगा ये बोल के कि आपका लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड है गलत है, ये बोल के आपको रिजेक्ट कर सकता है। तो यहाँ पर आप थोड़ा टाइम दे दो और ये सही से आप सेलेक्ट करना। सबसे पहले अपना स्टेट में जाओ, फिर डिस्ट्रिक्ट में जाओ, फिर ब्लॉक के अंदर जाओ, ब्लॉक के बाद आपका पंचायत दिखाई देगा, पंचायत के जाओ, पंचायत में जाओ, उसके बाद आपका गांव का नाम भी दिखेगा। अगर गांव का नाम नहीं मिल रहा है तब जाके आप अपने ब्लॉक के आसपास कहीं रख सकते हो, ठीक है, या फिर पंचायत मिल जाएगा, ठीक है, पंचायत आपका जो भी पंचायत होगा वहां जाके कम से कम पॉइंट ले जाके आपको रखना है। तो चलिए ये फटाफट काम हम कर लेते हैं क्योंकि यह वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है। चलिए ये सब हम सेटिंग कर लेते हैं, पहले पॉइंट ऑफ मैप टारगेट कर लेते हैं। चलिए देख सकते हो इसका लोकेशन मिल गया है, ठीक है, इसका रेलवे स्टेशन का जो लोकेशन है वो मिल चुका है। तो हम पॉइंट यहाँ जाके रख दिए हैं जहाँ इसका सेंटर होना चाहिए। बस यही आपको करना है। ये हम एग्जैक्ट लोकेशन में पॉइंट रख दिए हैं। यहाँ पर इसका थोड़ा हम चेंज कर देते हैं, पहले हम गलत दिए थे स्ट्रीट में नियर बाय रेलवे स्टेशन और इसका गांव का नाम लिख देते हैं। अब चलिए यहाँ पर हमको इमेज अपलोड करना है, तो यहाँ पर इमेज इसका रखे हैं, ये रहा इमेज, चलिए हम डाल दिए। तो यहाँ पर बता रहा है कि यहाँ पर देख सकते हो इसका कम से कम इमेज अपलोड करते हैं। तो चलिए इसका इमेज स्कैन किया हुआ है, ये इमेज अपलोड कर दिए। तो यहाँ पर देखो बता रहा है कि 9 से 20 केबी के अंदर होना चाहिए। तो चलिए हम फटाफट कर लेते हैं। चलिए इमेज का साइज कर दिए है। यहाँ पर फिर से चॉइस फाइल में क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये अपलोड कर दिए। यहाँ पर देखो इमेज आ चुका है, ठीक है। तो आपको कम से कम 12 से 15 केबी के अंदर इमेज अपलोड करना होगा। अब यहाँ पर बता रहा है कि पैन नंबर दो इंडिविजुअल है या कंपनी है, वो आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो इंडिविजुअल और कंपनी, अगर कंपनी का पेन है तो कंपनी सेलेक्ट करोगे, अगर इंडिविजुअल है आम व्यक्ति का है तो आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करोगे। फिर करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट, आपको एक कैंसिल चेक भी अपलोड करना पड़ेगा। अगर कैंसिल चेक नहीं है तो आप उस वक्त पासबुक अपलोड कर सकते हो, ठीक है। याद रखोगे यहाँ सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ अपलोड करना पड़ता है, एक सॉरी तीन चीज़, एक तो पैन कार्ड हो गया, एक कैंसिल चेक हो गया, एक आधार कार्ड हो गया। ये तीन चीज़ आपको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इसका पैन नंबर डाल देते हैं, इंडिविजुअल पैन नंबर। यहाँ पर देख सकते हो पैन नंबर डालने के बाद आपको वेरीफाई में क्लिक करना है। जैसे वेरीफाई में क्लिक करोगे ये बताएगा पैन नंबर सक्सेसफुली वेरीफाई। इसका करंट अकाउंट है तो इसीलिए हम करंट सेलेक्ट किए, नाम ऑटोमेटिक आएगा। फिर आईएफएससी कोड डालना है, अकाउंट नंबर डालना है, कैंसिल चेक अपलोड करना है। तो चलिए हम फटाफट ये डाल देते हैं। आईएफएससी कोड सही से डालना है, अगर आईएफएससी कोड सही से नहीं डालोगे तो आपका जो ब्रांच है वो ऑटोमेटिक फाइंड नहीं होगा। जैसे कि यहाँ ऑटोमेटिक फाइंड कर लिया ब्रांच कोड। फिर अकाउंट नंबर डालना है और कैंसिल चेक अपलोड करना है। तो चलिए यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल देते हैं, कैंसिल चेक अपलोड कर देंगे। याद रखोगे 30 से 100 केबी के अंदर आपका 30 से ज़्यादा और 100 केबी से कम होना चाहिए आपका कैंसिल चेक। तो चलिए ये सब स्कैन किया हुआ है, हम इसे अपलोड कर देते हैं। ब्राउज में क्लिक करोगे, अपना जहाँ भी रखे हो अपना कैंसिल चेक वो सिलेक्ट करोगे और डबल क्लिक करोगे। याद रखोगे 30 से ज़्यादा 100 से कम होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो वो भी लिखा हुआ है। चलिए हम कैंसिल चेक अपलोड कर देते हैं। यहाँ देख सकते हो आ चुका है। अब यहाँ नीचे केवाईसी डॉक्यूमेंट्स को आपको आधार कार्ड सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आधार कार्ड अपलोड कर देना है। दोनों साइड होना चाहिए, ये 10 से 100 केबी के अंदर होना चाहिए। दोनों साइड, बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों होना चाहिए आधार कार्ड। तो चलिए हम वो भी स्कैन करके रखे हैं, वो अपलोड कर देते हैं। यहाँ पर देखोगे ये आधार कार्ड भी अपलोड हो चुका है और इस तरह से आपको दोनों साइड अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ आपको कुछ नहीं करना है। याद रखोगे डॉक्यूमेंट्स का साइज 10 से 100 केबी के अंदर। फाइनली इस बार आपको सबमिट करना है, इस बॉक्स में टिक करना है और सबमिट में क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट में क्लिक करोगे ये इस तरह से ये रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। रेफरेंस नंबर आपको मिल जाएगा। अगर आपने सब कुछ सही से ही भरा है, पॉइंट ऑफ मैप सही से डाले हो, ये 22 तारीख को देख सकते हो, 22 अक्टूबर को अप्लाई किए हैं और ये बहुत जल्द लगभग एक सप्ताह के अंदर इसका आईडी जनरेट भी हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है कुछ भी हम गलत नहीं डाले हैं। आप ये वाला प्रिंट जो है, ये वाला जो फॉर्म है आप प्रिंट करके रख सकते हो, जो आपको रसीद मिला है वो रसीद, ठीक है, जो रेफरेंस नंबर है ये वाला चीज़ आप प्रिंट करके रख सकते हो या फिर नंबर। यहाँ पर आपका पूरा डिटेल्स रहेगा, आपका ईमेल आईडी, आपका नाम सब कुछ शो करेगा। इस वाले एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट होने के बाद ये सारा चीज़ आपका शो करेगा। तो चलिए इस वीडियो में यही था। उम्मीद करता हूँ कंप्लीट जानकारी आपको मिल गया होगा कि न्यू CSC ID कैसे अप्लाई करना है, न्यू CSC ID कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करके जाना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो आपको दिखाएंगे इसका ट्रैक करके कि इसका स्टेटस क्या है और कब तक इसका आईडी बना। तो अगर आप CSC registration करना चाहते हो तो आप पहले आपको टीएससी रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और टीएससी का एग्जाम। तो ये वीडियो देख लेना, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अभी तक इसका फाइनल एग्जाम नहीं दिए हैं, ठीक है। अभी तक इसका सिर्फ और सिर्फ असाइनमेंट कंप्लीट हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो सिर्फ असाइनमेंट कंप्लीट हुआ है, फाइनल एग्जाम एक दो दिन के अंदर दे देंगे, लेकिन इसके लिए हम CSC registration कर चुके हैं। तो मिलते फिर एक नए वीडियो में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।